अगर आप pm surya ghar yojana के अंतर्गत अपने घर पर एक एक किलोवाट का सोलर सिस्टम इंस्टॉल करवाने वाले हैं तो उस सोलर सिस्टम की आपको क्या कीमत मिलेगी। इसके साथ ही आपको जो ये आप सोलर सिस्टम लगाएंगे इसमें आपको टू टाइप्स के सोलर पैनल देखने को मिल रहे हैं। जो दोनों टाइप के सोलर पैनल हैं उन सोलर पैनल में कौन ज़्यादा अच्छा है कौन कम अच्छा है इसके बारे में बताएंगे, और आपको इससे कितने यूनिट की जो है जनरेशन देखने को मिलेगी, subsidy कितनी आएगी अगर आप एक किलोवाट का सोलर सिस्टम अपने घर पर इंस्टॉल करवाते हैं, कितने दिनों में आपकी ये subsidy आ जाएगी और इस पूरे प्रोसेस को कंप्लीट करने में कितने दिन लगने वाले हैं। मतलब एक किलोवाट से रिलेटेड आपके मैं कोशिश करूंगा कि हंड्रेड में से हंड्रेड परसेंट सवाल कवर अप करूं जिससे आपकी जानकारी बढ़ सके। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो की। चैनल पर नए हैं तो दोस्तों सब्सक्राइब करने में कोई संकोच ना करें और वीडियो ऑथेंटिक और सही जानकारी के साथ है तो बिना लाइक किए हुए मत जाएं और दोस्तों को शेयर भी करें, क्योंकि हर एक चीज़ पूरा डिटेल के साथ मैं बताने वाला हूँ। मेरा नाम है सूर्यांश और आप देख रहे हैं Suryansh prashant awasthi YouTube channel. दोस्तों अगर हम लोग बात करें एक किलोवाट के सोलर सिस्टम के बारे में, तो वैसे तो आपको ऑफ ग्रिड सोलर सिस्टम भी एक किलोवाट के अंतर्गत मिल जाता है और ऑन ग्रिड भी मिल जाता है, पर ऑफ ग्रिड पर आपको कोई subsidy नहीं मिलती, आपको subsidy मिलती है ऑन ग्रिड सोलर सिस्टम के अंतर्गत। तो इस वाले सिस्टम के अंतर्गत हमारा लगता क्या है, नंबर एक पर हमारा सोलर पैनल लगता है और सोलर पैनल में टेक्नोलॉजीज देखने को मिल जाती हैं। वहीं आपका नंबर दो पर लगता है इसके अंदर सोलर इन्वर्टर। इसके साथ तीसरे नंबर पर आपका नेट मीटरिंग किया जाता है। तो एक एक करके सबके बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं सोलर पैनल पे के बारे में, और ये है सोलर पैनल की स्लाइड। यहाँ पर आपको पॉली का सोलर पैनल नहीं देखने को मिलेगा अगर आप pm surya ghar yojana के अंतर्गत अपने गाँव यहाँ पर सिस्टम इंस्टॉल करवा रहे हैं, और आपको इंस्टॉल करवाना भी नहीं चाहिए। आपके पास दो बेस्ट ऑप्शन होंगे, नंबर एक ये और नंबर दो ये। इन दोनों की विशेषताओं के बारे में हम लोग जान लेते हैं। दोस्तों ये है हमारा mono PERC half cut bifacial solar panel. ये आपको 540 वाट तक और 550 वाट तक देखने को मिल जाएंगे। अगर आप अपने घर पर एक किलोवाट का सोलर सिस्टम लगवा रहे हैं तो ऐसी कंडीशन में आपको यहाँ पर नंबर ऑफ दो मॉड्यूल्स मिलेंगे जाकर। टोटल प्राइजेस भी मैं आपको डिटेल के साथ बताऊंगा, तो आप ये वीडियो थोड़ा सा ध्यान से देख लें, सब चीज़ क्लियर हो जाएगी। मतलब अब आपका 540 वाट का पैनल है तो आपका करीब 1080 वाट का सोलर पैनल आपके इस एक किलोवाट के सिस्टम में लगाया जाएगा। ये जो mono PERC half cut bifacial solar panel है, ये सोलर पैनल हमारा 20% इफिशियंसी के साथ काम करता है, और अगर कम धूप भी है या हल्की सी छाया है तो इस कंडीशन में भी ये सोलर पैनल अच्छी तरीके से काम करता रहता है।
अगर हम लोग एक अच्छे सनी डे की बात करेंगे, मतलब सनलाइट काफ़ी अच्छी आई है, तो ऐसी कंडीशन में आपका ये सोलर पैनल जो है एक किलो वाट मतलब एक हज़ार वाट का सोलर पैनल आपको पाँच से छः यूनिट तक की जनरेशन दे देगा। मतलब ये हुआ कि अगर आप इसके साथ ही सिस्टम लगा रहे हैं तो पाँच से छः यूनिट आपके अच्छे सनी डे में कहीं नहीं जाने वाले। और इसकी कीमत के बारे में यहाँ हम नहीं बात कर रहे हैं, क्योंकि जो हम लोगों को पैकेज ऑफर किया जाता है हम लोग उसके रिगार्डिंग बात करेंगे जाकर। अब ये दूसरे नंबर पर मिलेगा आपको टॉपकॉन टेक्नोलॉजी का सोलर पैनल। और हाँ, एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, अगर आपको subsidy वाला सोलर सिस्टम लगाएंगे तो वहाँ पर देखिए आपको बताने की वैसे आवश्यकता है नहीं, क्योंकि आप जो उसे अप्लाई करेंगे आपके यहाँ वेंडर लगाएगा तो वो आपके यहाँ डी सी आर पैनल लगाए, बस इसका ध्यान रखिएगा। और वैसे अगर आप वेंडर के थ्रू लगवाएंगे तो डी सी आर पैनल ही लगाएगा, क्योंकि अगर डी सी आर पैनल नहीं लगेंगे तो आपको कोई subsidy नहीं मिलेगी। तो लगाने से पहले एक बार आप उससे बात कर लें कि भैया डी सी आर पैनल आप हमारे इसमें लगाएं, बस ये आपको करना है। आपको यहाँ पर पैनल के सिलेक्शन करने हैं कि आपको कौन सा लेना है। या तो आप एन टाइप टॉपकॉन टेक्नोलॉजी का सोलर पैनल ले सकते हैं। एन टाइप टॉपकॉन टेक्नोलॉजी के सोलर पैनल का जो प्राइसेस है वो भी थोड़ा ज़्यादा रहता है, पर इसकी जो एफिशिएंसी है वो 21% तक की एफिशिएंसी देखने को मिल जाती है। और यहाँ पर आपको आज की रेट में जो ऑन ग्रिड में सिस्टम लग रहा है उसमें 575 वाट का सोलर पैनल मोस्टली यूज ज़्यादा किया जा रहा है। तो अगर आप यहाँ पर ये सिस्टम लगाते हैं तो ये हमारा हो जाता है जाके 1150 वाट का सोलर पैनल या सोलर मॉड्यूल के वाटेज। आप यहाँ पर डेढ़ सौ, दो सौ वाट तक का ओवरलोड एक किलो वाट के सोलर सिस्टम पर कर सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो ये तो हो गए सोलर पैनल की बात। और अगर यूनिट जनरेशन की बात करें तो आपको टॉपकॉन टेक्नोलॉजी पर छः यूनिट प्लस तक का जनरेशन एक अच्छे सनी डे में देखने को मिल जाता है। तो आप यहाँ से आप चुन सकते हैं कि आपको मोनो पर हाफ कट बाईफेशियल की तरफ जाना है या आपको एन टाइप टॉपकॉन टेक्नोलॉजी के सोलर पैनल की तरफ जाना है। ये तो हो गया उस सोलर पैनल का सिलेक्शन। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है और कि आप जो एक किलो वाट का अगर अपने घर पर सिस्टम लगवा रहे हैं तो उसकी प्राथमिकता एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्राथमिकता है, वो ये है कि अगर आपके घर पर जो मीटर लगा हुआ है वो एक किलो वाट के कैपेसिटी का मीटर है, देन आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और अगर आपके यहाँ दो किलो वाट लगा है, आप एक किलो वाट का लगाना चाह रहे हैं, तो आपको मेरे दो किलो वाट वाले वीडियो का प्राइसेस देखना पड़ेगा। तो आपको इस सिस्टम में वेंडर के साइड से मिलेगा क्या? पहले आपको एक तो नंबर एक पर सोलर इन्वर्टर दिया जाएगा। आप जो सोलर पैनल या सोलर मॉड्यूल सिलेक्ट करते हैं वो सोलर मॉड्यूल दिए जाएंगे। स्ट्रक्चर, स्ट्रक्चर आपके यहाँ इंस्टॉल किया जाएगा। जो इंस्टॉलेशन का चार्जेस है वो भी इस जो मैं बजट बताऊंगा उसमें शामिल होगा जाके। उसके साथ जो भी एम सी फोर कनेक्टर और नेट मीटरिंग, इसका भी प्राइस इसी के अंतर्गत शामिल होगा। तो मतलब ये चीज़ें आपके ऑन के सोलर सिस्टम में लगेंगी आपके। अब सबसे बड़ी क्वेश्चन ये है कि हमें इस पर subsidy कितना मिलेगी। तो दोस्तों अगर आप उत्तर प्रदेश मतलब यूपी के निवासी हैं तो ऐसी कंडीशन में आपको subsidy के दो ग्राफ देखने को मिलेंगे।
वो दो ग्राफिक हैं, एक सेंट्रल की तरफ से और दूसरी स्टेट की तरफ से। सेंट्रल की तरफ से आपको एक किलोवाट के ऊपर तीस हज़ार रुपये सब्सिडी का प्रावधान किया गया है। वहीं स्टेट की तरफ से आपको एक किलोवाट के ऊपर पंद्रह हज़ार रुपये सब्सिडी का प्रावधान किया गया है, मतलब पैंतालीस हज़ार रुपये आपको यहाँ पर सब्सिडी मिल जाएगी। और आपका जो टोटल कॉस्टिंग आएगी एक किलोवाट के सोलर सिस्टम की, वो आपकी साठ से लेकर पैंसठ रुपये पर वाट, या कह सकते हैं कि साठ हज़ार रुपये से लेकर पैंसठ हज़ार रुपये पर वाट तक कॉस्टिंग आएगी। और नब्बे परसेंट ऐसे वेंडर होंगे जो आपका ये सिस्टम साठ रुपये पर वाट के हिसाब से आपके घर पर इंस्टॉल कर देंगे। दस परसेंट वेंडर आपके इस सिस्टम को इस रेट पर इंस्टॉल नहीं करेंगे। मतलब आपका सिर्फ पंद्रह हज़ार रुपये खर्च करने के बाद आपका जो सोलर सिस्टम लगकर तैयार होगा वो होगा आपका pm surya ghar yojana के अंतर्गत एक किलोवाट का सोलर सिस्टम, और इससे आप अपनी इलेक्ट्रिसिटी की नीड को पूरा कर पाएंगे। इस पूरे सिस्टम को लगने में अप्रॉक्सीमेटली दो मंथ का समय दोस्तों लग जाता है, क्योंकि कई बार ऐसा होता है माल अवेलेबिलिटी नहीं, बहुत सारे रीजंस होते हैं, तो दो मंथ का आपको समय लग जाता है। और जो सब्सिडी है वो आपकी 90 डेज़ के अंतर्गत आपकी सब्सिडी आ जाती है। तो ये था एक किलोवाट का सोलर सिस्टम। अगर दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया था तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और अगर आप और सिस्टम्स और जानकारी लेना चाहते हैं और जानकारी जानना चाहते हैं इन सोलर सिस्टम्स के बारे में, तो आप हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हैं। आपको हमारे यहाँ पर इस चैनल पर एक किलोवाट से लेकर पूरे दस किलोवाट तक के सोलर सिस्टम के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिलेगी, जिससे आपकी नॉलेज भी बढ़ेगी और आप अपने लिए एक बेस्ट प्रोडक्ट सिलेक्ट कर पाएंगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नई अपडेट के साथ। मेरा नाम था सूर्यांश और आप देख रहे थे Suryansh prashant awasthi YouTube channel.